नमस्कार, न्यूज नेशन देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं Monu Chahal. T twenty world cup दो हज़ार चौबीस का चैंपियन बन गया टीम इंडिया और भारतीय टीम ने इतिहास रच दिया है। दूसरी बार टीम इंडिया चैंपियन बनी है। आपको याद होगा दोस्तों, दो हज़ार सात में एम एस धोनी की कप्तानी में टीम इंडिया चैंपियन बनी थी साउथ अफ्रीका की धरती पर, लेकिन इस बार हमने बारबाडोस में वेस्ट इंडीज की धरती पर इतिहास रच दिया, कीर्तिमान रच दिया। हमने साउथ अफ्रीका जैसी मजबूत टीम को सात रनों से हरा दिया। हमारी अगर जीत की बात करें तो ऐसे वो पांच कारण क्या रहे थे जिसके चलते टीम इंडिया इस बार चैंपियन बनी है। एक एक करके दोस्तों आपको बताते हैं। सबसे पहली चीज, वो कहते हैं ना captain leading from the front, Rohit Sharma इस टीम के ऐसे कैप्टन, चाहे डिसीजन मेकिंग की बात हो या खुद परफॉर्मेंस की बात हो, उन्होंने कमाल कर दिया, धमाल कर दिया। रोहित शर्मा अगर आप देखें इंग्लैंड के साथ वो जो बैटिंग की थी, भाई बड़े कमाल की बैटिंग की थी, सत्तावन बनाए थे सेमीफाइनल में। इतना ही नहीं, अगर आप ऑस्ट्रेलिया के साथ वो पारी देखेंगे जिसमें इकतालीस में बानवे बना के देती थी, एक तरफा मुकाबला कर दिया था रोहित शर्मा ने। और जो उनका इंटेंट था, जो उनका एटीट्यूड था, वो हर किसी को पसंद आया। और कहीं ना कहीं इसी एटीट्यूड के साथ अगर वो दो हज़ार तेईस में बीस तीस रन और बना देते तो मेरा अभी मानना कि दो सौ चालीस के बजाय टीम इंडिया वहां पर भी दो सौ अस्सी दो सौ नब्बे का स्कोर होता और हो सकता है you never know India world champion वहां भी बन जाता। दो हज़ार तेईस का भी वर्ल्ड कप हमने ही जीतना था, लेकिन खैर कोई नहीं, देर आए दुरुस्त आए। लेकिन यहाँ पर दो हज़ार चौबीस में रोहित शर्मा का जो कंट्रीब्यूशन है वो वाकई कमाल का है और इसीलिए हर कोई रोहित शर्मा को सैल्यूट करते हुए नजर आया इस वक्त। इसके अलावा नंबर टू चीज जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है टीम इंडिया की जो गेंदबाजी है। भाई गेंदबाजी में जो वाइटल रोल प्ले किया है वो है जसप्रीत bumrah. अब bumrah आपके जैसा कोई नहीं है, क्योंकि जसप्रीत bumrah ने हर एक बल्लेबाज को गुमराह करते हुए नजर आए हैं। जसप्रीत bumrah दो दूसरा ऐसे बड़े फैक्टर हैं इंडिया की जीत में, क्योंकि bumrah की अगर आप तारीफ करें दोस्तों, हर मैच में उन्होंने कहकर डरा डरा कर आउट किया है। अगर आप देखें तो फंसे हुए मैचों में टीम इंडिया को निकाला है। मोहम्मद रिजवान जिस तरीके से आउट हुए, आपको याद होगा दोस्तों, उस मैच में इंडिया वर्सेस पाकिस्तान मैच में रिजवान का बड़ा विकेट निकाला। उसके बाद फिर जब आगे आए तो ऑस्ट्रेलिया के साथ ऑस्ट्रेलिया के साथ इंडिया एक बार फंस गया था, जहां पर ट्रेविस हेड जबरदस्त बैटिंग कर रहे थे, लेकिन ट्रेविस हेड को भी स्लोअर गेंद पर उन्होंने आउट किया। उसके बाद फिर जब अफ्रीका की बात ही देख लीजिए, वहां पर भी क्लासेन को आउट किया। तो कहीं ना कहीं बड़े विकेट निकालने के लिए माहिर हैं जसप्रीत bumrah, और bumrah की जो विकेट टेकिंग एबिलिटी है वो बड़े कमाल की है। नई गेंद के साथ अच्छा करते हैं, बीच के ओवर में अच्छा करते हैं और डेथ ओवर के तो स्पेशलिस्ट हैं। तो bumrah को आ, हमें क्रेडिट देना होगा और जिस तरीके का, इसीलिए उन्होंने मैन ऑफ the tournament भी जसप्रीत bumrah बने हैं। भाई उनमें वो आर्ट है, वो कमाल की गेंदबाजी की थी। और शायद दो हज़ार बाईस में अगर हमारे पास, दोस्तों आप बताइए आपको क्या लगता है, दो हज़ार बाईस में हमारे पास कुलदीप यादव और bumrah नहीं थे, अगर दोनों होते तो हो सकता है इंडिया वर्ल्ड चैंपियन वहां पर भी बन जाता, ऑस्ट्रेलिया में एडिलेड में जो मैचेस हुए थे इंडिया के। लेकिन हमें क्रेडिट देना चाहिए। नंबर तीन चीज जो सबसे इंपॉर्टेंट है, कोच का रोल। अब कहते हैं ना, सोच और अप्रोच, वो दोनों नजर आई इस बार, क्योंकि जो दो हज़ार बाईस में दो हज़ार इक्कीस में वो नजर नहीं आया था, इस बार वो नजर आया, क्योंकि जो कोच है उनकी जो सोच थी वो बड़े कमाल की थी। क्योंकि भारत ने यू टर्न लिया था दोस्तों पाँच छः महीने पहले कि हमें रोहित और विराट के साथ ही जाना है, तो इसीलिए रोहित को कैप्टन बनाया गया, virat kohli टीम में आए एज ए सीनियर प्लेयर के तौर पर, और दोनों ने ओपन किया। हालांकि ये जरूर है कि विराट स्टार्टिंग के मैचेस में कुछ अच्छा नहीं कर पाए, लेकिन जो रोहित ने कहा था ठीक एक दिन पहले फाइनल से पहले कि भाई रोहित ने ऐसी बयान दिया था कि विराट ने शायद अपने रन बचा कर रखे फाइनल के लिए, और क्या खूब बचाए। virat kohli ने कमाल कर दिया। अफ्रीका के साथ मैच में छिहत्तर रनों की इंपॉर्टेंट पारी खेली, क्रूशियल पारी खेली और आंकड़े दिखाते हैं विराट के जिस तरीके से वो खेले हैं, जिस माइंडसेट के साथ वो खेले, उन्होंने एंकर रोल प्ले किया। एक तरफ से विकेट जरूर गिर रहे थे, लेकिन विराट अंगद के जैसे पांव जमाए खड़े हुए थे, चट्टान के जैसे, वो हिले नहीं, टस से मस नहीं हुए और भारतीय टीम का स्कोर जो है छलांगे लगाता हुआ एक सौ बहत्तर तक पहुंचा दिया। एक और एक समय लगा था कि इंडिया का अच्छा स्कोर है और एक सौ सतहत्तर का टारगेट इनफैक्ट था उस साउथ अफ्रीका के सामने, लेकिन वो नहीं बना पाए और सात रन से मुकाबला हार गए। लेकिन विराट का जो रोल था और विराट की जो विराट पारी थी उसको भी हमें तारीफ करनी पड़ेगी उस पारी की। इसके अलावा नंबर फोर चीज़ ये थी कि भारतीय टीम की जो कुलदीप यादव, अब देखिए पहले इंडिया ने सिराज को मौका दिया था, लेकिन सही समय पर, यही होता है कि आप किस तरीके से यूटिलाइज करते हैं और इसमें कैप्टन का और कोच का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल रहता है। तो हमने क्या किया कि सिराज की जगह कुलदीप यादव को मौका दिया और कुलदीप यादव ने जो करके दिखाया वो सबको आपने देखा ही होगा दोस्तों। लेफ्ट आर्म स्पिनर है, मिस्ट्री स्पिनर को कहा जाता है। हर मैच में उन्होंने दो से तीन विकेट निकाले और बीच के ओवर में दोस्तों, जी हाँ, बीच के ओवर में आपको विकेट लेना बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और कुलदीप यादव ने जो काम किया है जडेजा के साथ मिलकर, अक्षर के साथ मिलकर, वो काबिल तारीफ। और इनफैक्ट अक्षर पटेल की भी हमें तारीफ करनी पड़ेगी क्योंकि हर एक बल्लेबाज हुआ फेल जब गेंदबाजी कर रहे थे अक्षर पटेल, एक के बाद एक विकेट लेते चले गए। और मिचेल मार्श का जो कैच पकड़ा था वो भी बड़ा खूबसूरत कैच पकड़ा था, वो कमाल का कैच पकड़ा था, क्योंकि बाउंड्री लाइन पर इतने कैचेज इतने आसान नहीं होते, लेकिन हम हमेशा मानते हैं भाई कैचेज विन मैचेज, और उन्होंने वो जो एक हाथ से कैच पकड़ा बड़ा कमाल का कैच था और वैसा ही कैच suryakumar यादव ने भी पकड़ा साउथ अफ्रीका के खिलाफ डेविड मिलर का। तो इसीलिए ये जो दो कैच थे, शायद हो सकता है कि वर्ल्ड कप चैंपियन बनने के पीछे दो कैचों का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल हो सकता है। अक्षर पटेल का वो कैच, स्काई का ये कैच, तो कहीं ना कहीं आउट एंड आउट इंडिया का एक कंप्लीट पैकेज आपको नजर आया होगा इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में। वही भारतीय टीम के जो टॉप ऑर्डर देखें उन्होंने अच्छा किया, मिडिल ऑर्डर देखें वहां पर अच्छा किया। हाँ, एक दो वीक लिंक अभी भी है, लेकिन जब आप जीतते हैं तो वो छुप जाती हैं चीजें। लेकिन मुझे वैसे एज ऑफ now तो कुछ ऐसा नजर नहीं आया। हालांकि ये था कि शिवम दुबे वर्सेज रिंकू को किसको मौका मिलेगा, ये एक एक्साइटिंग कॉन्टेस्ट था। वहां पर संजू सैमसन को भी हो सकता था मौका मिल सकता था, लेकिन नहीं मिला। लेकिन अब देखिए दोस्तों, आपने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार चौबीस को बड़ा एंजॉय किया होगा। न्यूज नेशन और News Nation Sports पर आपको पूरी खबरें मिली होंगी वर्ल्ड कप से रिलेटेड। लेकिन अब इंडिया वर्सेस जिम्बाब्वे के बीच एक और एक्साइटिंग सीरीज सामने आएगी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की, वहां पर भी आपको पूरी कवरेज सिर्फ और सिर्फ न्यूज नेशन और News Nation Sports में मिलेगी। तो इसलिए आपको करना क्या है, सब्सक्राइब करना है चैनल को और हमें ऐसे ही यूं ही प्यार देते रहिए।